भितरवार विधानसभा में हाल ही में एक ऑडियो वीडियो वायरल हो रही है भितरवार विधानसभा के विधायक lakhan singh yadav जी की, जिसमें वो एक ठेकेदार को धमकी दे रहे हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखो, lakhan singh जी को जो समय मिला है पंद्रह सालों का, अठारह सालों का, बीस साल का, उसने उनकी शारीरिक मानसिक स्थिति को बदल दिया है। वे अपने को सर्वशक्तिमान समझने लगे हैं। उनकी भाषा का नियंत्रण भी खत्म हो गया है। वे वरिष्ठ अधिकारियों को, जिलाधीश महोदय तक को जिस तरह की भाषा का उपयोग कर रहे थे, वह उनकी पारिवारिक संस्कृति को दर्शाता है। और मैं समझता हूँ वो किसी भी आदमी के लिए, चाहे भले ही वो विधायक हो, मंत्री हो या और उससे भी बड़े लहजे पर हो, तो जिस पे, जिस पेड़ पे जितने फल लगते हैं उसको उतना झुकना चाहिए। लेकिन उनकी बातों से ऐसा लगता है कि जैसे वे अब खजूर के पेड़ हैं, उनके नीचे ना तो कोई छाया में रह सकता है और ना ही उनका कोई फल तोड़ सकता है।
2008 से लेके आज हम 2023 तक खड़े हैं। 2008 से लेके 2023 तक जो काम होना चाहिए था भितरवार विधानसभा में, वो काम नहीं हुआ है।
देखिए, मैं तो जनता से सीधी बात करता हूँ और जनता से कहता हूँ कि आपने विनाश के लिए भितरवार में उसको विधायक को पंद्रह साल दिए, अठारह साल दिए, बड़ी सहन शक्ति है भितरवार की जनता में। और अब हम केवल उनसे पाँच साल मांगते हैं विकास के लिए। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जिस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने हमारा पूरा वरिष्ठ नेतृत्व, आदरणीय विष्णुदत्त शर्मा जी हैं, प्रदेश के अध्यक्ष हैं, संगठन के मुखिया हैं, श्रीमन ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं, और हमारा पूरा वरिष्ठ नेतृत्व जिस तरह से जनहितैषी योजनाओं को लागू कर रहा है, जिस तरह से गरीबों की आवाज़ को सुन रहा है, जिस तरह से गरीबों की मदद में खड़ा है, आप मानिए कि ये जनता इस बार भारतीय जनता पार्टी को और हमें पाँच साल देगी इस क्षेत्र के विकास के लिए, तब हम नया आयाम करेंगे। और हम क्या कर सकते हैं उसका हमने भितरवार की जनता को एक, आप उसका नमूना कहिए, टेलर कहिए या शुरुआत कहिए, वो हमने आपका चिनौर से करहिया से भितरवार, ये करीबन पच्चीस तीस किलोमीटर की रोड, तीस किलोमीटर की रोड है, और इस बल्कि हाँ तीस चौंतीस किलोमीटर की रोड है।
पच्चीस से तीस किलोमीटर का रोड है,
इस चौंतीस किलोमीटर की रोड में पिछहत्तर करोड़ रुपया भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार के हमारे मुखिया प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, माननीय सिंधिया जी, इन सब ने मिलकर दिया।
जब उनसे ये पूछा जाता था कि ये जो भितरवार विधानसभा का सबसे पिछड़ा हुआ क्षेत्र चीना और करैया भितरवार वाला एरिया है इस समय तक, उनसे हर बार ये पूछा जाता, कहते मेरी सरकार नहीं है, मैं क्या करूं।
देखिए, किसी भी विधानसभा को वो बिरली विधानसभा होती है जिसके प्रतिनिधि को विधायक के रूप में केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्री बनने का अवसर मिलता है। विधायक जी को करीबन डेढ़ साल कैबिनेट मंत्री रहने का अवसर मिला और वो एक भी उल्लेखनीय कार्य नहीं बता सकते जो उन्होंने भितरवार विधानसभा के लिए किया हो।
2018 से जी 2018 से
और भारतीय जनता पार्टी में तीन साल से हम लोग आए हैं, काम कर रहे हैं।
अभी आप भितरवार विधानसभा में क्षेत्र में घूम रहे हो क्या क्या मुद्दे के लेकर घूम रहे हो?
ये भितरवार विधानसभा क्षेत्र में बहुत सारी समस्या है, बहुत सारी परेशानियां हैं। हमारे करीब ऐसे भी गांव हैं कि जिन गांव में आज तक जाने आने की भी परेशानी है।
चार चार बड़ी समस्याएं भितरवार विधानसभा की, जो अगर आप आए तो क्या क्या समाधान करेंगे?
हाँ,
चार समस्याएं जो जो lakhan singh yadav नहीं कर पाए।
मैं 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 बता रहा हूँ, मैंने जब काम शुरू किया <clears throat> अभी, तब मैंने चार समस्याओं पे ध्यान केंद्रित किया। पहली समस्या है चीनौर से करहिया से भितरवार की रोड। दूसरी हमारी समस्या है देवरी कांचे से रानी घाटी से मोहना रोड। ये दो समस्याएं थीं, इनके लिए करीब 200 करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने, माननीय मोदी जी ने, नितिन गडकरी जी ने, माननीय सिंधिया जी ने, नरेंद्र सिंह तोमर जी, सबके सहयोग से हम लोगों ने इन दोनों रोडों को स्वीकृत किया है। दो समस्याएं हमारी और हैं। एक है आरोन पाटी क्षेत्र में करीबन 18 गांव की, जहां करीबन 7000 हेक्टेयर भूमि है जो आज भी आज़ादी से लेकर अब तक असिंचित है, और उस भूमि को सिंचित करने का बीड़ा हम लोगों ने उठाया है। और दूसरा है हिम्मतगढ़ तालाब। हिम्मतगढ़ तालाब के आसपास के लगे हुए 19 गांव, इनमें भी करीबन 8000 हेक्टेयर ज़मीन है, इसको भी भरना है और इससे भी सिंचाई का साधन उपलब्ध कराना है। दोनों ही योजनाओं के लिए आरोन पाटी क्षेत्र के लिए 105 करोड़ रुपए की योजना बनके और स्वीकृति के लिए प्रदेश सरकार के पास है। वो टेक्निकल कमेटी की में जो भी उसकी चीज़ें हैं वो पूरी होनी।
उनका कहना यह है, जब lakhan singh yadav से बात हुई थी तो उनका कहना यह था, माननीय विधायक जी ने कहा है कि अभी चुनाव आ गए हैं 2023 में, तो अब बीजेपी सक्रिय हुई है, उससे पहले कभी मेरी विधानसभा में कोई काम नहीं किया उन्होंने।
देखिए, पहले क्या था उस पर मैं बात नहीं करता हूँ, और विधायक को विधायक बनने का अवसर कैसे मिला,
दूसरा, दूसरा उनका ये भी कहना है कि मुझे भितरवार विधानसभा में कोई नहीं हरा सकता, मैं तो।
नहीं नहीं, मैं कहता हूँ रावण जब तक मर नहीं गया तब तक वो यही कहता था कि मुझे कोई नहीं हरा सकता। ये भी कहते हैं ये जनता है, ये चाहे तो राजा भी बना देती है और चाहे तो रंक भी।